तो नमस्कार भाय लोग स्वागात आप सभीका इस वीडियो में और आज हम आपको बताने वाले हैं कि जब भी आप आप जब कभी भी मतलब disc को क्लीन करने का कुछिस किजिए तो देख सकते हैं select this one attribute clear कर दिये है यह नेट पर दिय रहाता attribute क्लीर कर दिये फिर भी नहीं हुआ हाट यह बसक्राइब करने का कुछिस है गई उसको एकए करने के लिए आपको एक software., जिसका नाम है, जिसका नाम है Rufus. तो जब आप Rufus install करें, तो डबल क्लिक कीचे, दाइमिनिस्ट्रेटर आपको इसके दिजिएगा, उसके बाद बेसिकली open हो जाएगा. तो यह अपने आप डिस्क कर लेगा या फिर मैंनों अगर जार डिस्क मतलब लगा के रखें कर दूसको सेलेक कर लिजे यह आयसो उसे कुछ सेलेक नहीं करना यहां पर नॉन बूटेवल कीजे और MBR के जगए GPT कीजिए यह फाट 32 BT राहन दिए को यूसे फाट 32 होता है उसके बाद स्टार्ट कर दो यह बिसकली आपका यह प्रोब्लम जो आ रहा था बिसकली की SS is denied प्रोब्लम तो वो बैसटिकली इस प्रोब्लम को सॉल्व कर देगा ठीक है उसके बाद फिर से जाईए और यहाँप पर टैप कीजिए कर लिए डिस्क डिस्क पड़ पिर से टैप कियें? उसके बाद list disk lists disk उसके बाद select disk 1 disk select हो गया? उसके बाद आप फिर से try करते हैं तो देख सकते हैं आपके आग के सामने में डिस्क पार्ट सक्षिए इंक्लेनिंग डिस्क हो गया तो ऐसे ही इसको बेसिकली सॉल करना रूफस कैसे डाउनलोड करना आपको रूफस ट्राइ करना सीधे गूगल पर जाना रूफस सबसे उपर में जो आयागा रिजल्ट आयागा रूफस का तो क्लिक करके उसको रूफस को ओपन करके और मतलब कहने का वल उसका डाउनलोड वाला उपर में दे रहता है उसके सबसे उपर वाला वेबसाइट में रूफस का डाउनलोड कर लिजेगा एक अमभी का फाइल जा रहा नहीं है तो उसी से आप इसको कर सकते यह प्रॉल्म तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आगर पसंद आया तो लाइक सबस्क्राइब जरूर कीजिए का मिलते हैं आप सब्सक्राइब कर लिए जाहिए बारत पीस